सो हेई गाइस दिश्ट पर संचिव रहा है इस पर बात करने वाद है हमारी डॉक्यमेंट अप्लोड ना होने के प्रॉब्लम के बारे में क्योंकि काफी वच्छों के यहां पर डिमांड था कि एंड प्रॉब्स में प्रॉब्लम था कि हमारे पास जो एडिटिंग का ऑप्श चाहिए वह सारी चीजे स्टेप करके दिखाऊंगा तो वीडियो थोड़ी सी लंबी हो सकती है लेकिन सारी जानकर आपको प्राप्त मिलेगी इस वीडियो में तो सबसे पहले पता दू याँ यहां पर आप सभी का चॉविस ताइक तक यह अड़ा डेट है यह तो आप सभ करोगे ठीक है यह वाला कुछ इंटरफेस कुल दियागा इस पर आप साइन कर लेते हम सब ठीक है हमने पासफ़र्ट जाए डालके हमने साइन कर लिया यहां पर ठीक है फिर इसके बाद क्या करना है माई अप्लिकेशन पर क्लिक करना है और उसके बाद यह जो एडिटिंग अप्लिकेस अप्लिक करने अप्लिक यह उसका इक सबस्प्सक्राइब तो इसकारण के वज़े से यह आप नहीं ले रहा है, यह आप सभी को पता है कि आप का CET का और प्रस में आप सभी का जो यह CET का और फार्मेसी लेटर अंट्री यह सारी जो है यह इन सभी का एक्जामेशन आप सभी का कंपलीट हो चुका है, यह आप कोई मैंने नहीं रखत उसके लिए बता दू, अगर नहीं करा है, तो उसका जाल से यादा 10% नमबर लगेगा, मतलब ठीक है, और 10% नमबर 2-3 नमबर एक्स्टा नमबर होते हैं, और कुछ नहीं होता, तो अगर किसने जिसीने अपलाइ नहीं करा है, मतलब अपलोड नहीं करा है, हमारा पास जो LOR है, अभी भी सब्मिट करने का option है, अभी जो सब्मिट करने का option है, सबसे पहले आजाता है आपका email का, यहीं आपके पास एक और मात्र option है, यहां पास यहां पास यहां पर एक option होता था, LOR समिट करने का, आपके पास LOR है यह नहीं है, यहां पर आप सब देख सकते हो, यहां पर कुछ भी आप इस साल अब इस बार जो एटिंग का option खुला है, LOR का option बिल्कुल भी नहीं है, यहां पर एक option रहता था, यहीं पर इसके नीचे रहता था कि आपके पास LOR का option, LOR है यह नहीं है, लेकित इस साल इनोंने दिया नहीं है LOR का option, तो आपके बार क्या है, आप सभी का LOR का function आप नहीं डाल सकते हो, अगर डालना है, तो आपको email लिखना पड़ेगा, email का जो format है आप सभी को मैंने previous video में बता रखा था, वो video के नीचे description box में लिंक दे रहूंगा, उसमे step best app, आपको email किस प्रकार से लिखना है और उसका format क्या actual में format क्या होने वाला है, वो सारी information मेंने दे रखी है, तो उस वाली video को जाके देख लेना, अब बात करते है हमाँ पास second चीज की जो है आपका document submit ना होने का option, इसको हम थोड़ा सा रब कर लेते हैं, अब यहां पर काफी बचोगा, अब यहां पर प्रोब्लम में की, आपका editing का option जिसमें की document upload नहीं हो रहा है हमारा, document upload करने का, अब मैं step best app process बता रहा हो, जिसमें की आपका mark sheet सारी चीजे add होगी, document upload submit करने का मतलब यह है कि आपका mark sheet होगया 10-12th की, और आपके पास जो है आपका card certificate, यही बस document है और कुछी नहीं है क्योंकि नहीं LOR submit होगा अब और नहीं आप सभी का ECA अब upload होगा, ठीक है ECA, तो अब आपको सिर्फ और से यहां पर mark sheet upload करने का option है, अब मैं बता रहा हूँ कि आपको mark sheet किस प्रकार से add करना है, पर click करेंगे ठीक है, educational details पर click करने के बाद आपके पास कुछ इस प्रकार का option खुलने वाला है, यहां पर क्या करोगे आपके सबसे पहले इसमें जो भी आपने जहां से schooling सारी चीज़ा करें, वह सारी information भरोगे, जिसने 10 करा है जिसने 10 के information डालना, जिसने 12 के information डालना, जिसने करा है जिसने 12 के information डालना, इस अधिया वाले भी डाल देना और class 12 को जितने भी यह सारे चीज़ा है, फिर उसके बात क्या करना है, उसके बात Save & Continue पर हमें क्लिक कर देना है, यह जो green color का button हमाँ पास ठीक है, उसके बाद हमें क्या करना है, उसके बाद यह सारे चाही क्लिक करने के बाद, यह okay का option आएगा, इस पर एक pop-up आएगा, इसको हमें क्या कर देना है, उसके बाद क्या करना है, उसके बाद हमें पास next screen खुलेगा, थोड़ा सा wait करना पर लेती है, वेट करने के बाद हमाँ पास जो एक फंक्षन करना है कभी कवार यह ऑप्शन थोड़ा से लेट खुलता है अ prolix करना है हम इसको थोड़ा से अगे करते हैं उसके बास धे इदितिन बने का जाते हैं information सबसे पहले आपका 10th का आएगा कि किस प्रकार से में क्या क्या करना है जो भी optional subject है उसको option करना है जो भी compulsory subject था उसको compulsory करना है आप सब देख सकते हो जैसे स्क्रीन पर मैंने करका यह ठीक है उसके सब्सक्राइब करना है उसके बाद क्या करोगे आपका ओटोमेटिकली क्लास 12 का नंबर आपके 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 खुल जाएगा ठीक है इसको जैसे आप इसकीन पर देख सकते हो ठीक है वह आप साईड देखना इस साइड में वापस जो ऊपर ऊपर था वह तोड़ा सा वेट करना यह वापस से सक्सेफफुली दिखा जायगा ओपन से पास next step पे जाना है उसके पास next step पे हमें जाने के बाद क्या आएगा document upload करने का option अगर आपने 10th and 12th option भरा होगा तभी आपका option खुलेगा वो document upload करने का document upload करने का आपके पर स्कीन पर खुलिया यह वाला देख सकते हो और इसमें आप देख सकते हो जब मेरे 12th के नमबर वहाँ पर एड करे तभी यहाँ पर 12th का ओप्शन खुला अब हमें क्या करना है अब इसको फटा फट हमें पहले upload कर लेते हैं फिर आगे बताता इसको क्या करना है माई चूस पर जो पतलब में बता देता हूँ यह जो माई चूस वाला जो ऑप्शन है उस पर उस पर क्लिक करने के बाद आपका computer में या फिर फॉन में जहां पर भी आपका document होगा या तो PNG या तो GPG या तो फिर आपका PDA format यह तीन format आपका लगने वाल क्लिक कर देना है जैसे आप उस पर क्लिक करोगे उसके बाद के आपके पास next option खुल जाने वाला है जिसमें कि आपका course selection का आ जाएगा यहां पर आपका course selection में एक चीज़ बता दू कि अब जो है अगर जिसको CET वाले बच्चे है जैसे CET वाले बच्चे जिसका अब UFM आ क्लिक कर देना यहां पर काफी सारे बाते हैं जो आपको ध्यान में रखने हैं अगर CET वाले CET वाले बच्चे है CET प्लस में CET वाले बच्चे है वह अब दुबाला से अप्लाय नहीं कर सकते इसमें ठीक है क्योंकि हमका दुबाला से examination हो चुका है अब तो दुबाला examination हो लास्ट वाला option दबाया ठीक है जैसे यह पहले था आपका CET वाले बच्चे के तो उसका क्या है तो गलती से उसका UFM आईगा UFM टिक करने का मैंने प्रोसेस बताया था प्रिविएस वीडियो में उजाके देख लेना वीडियो में नीचे description box में आल दो को वासे जाके दे आपका preview form आजाएगा मैं आपको करके दिखा जाता हूँ ठीक है जैसे आप सब देख सकते हो इसमें मैंने साही चीजा information लगा दिया उसके बात क्या करना मैं पास जो ग्रीन कलर का बटन है उस पर क्लिक कर देना हमें उसके बात हमें पास सारा previous form खुल जाएगा preview.com या देखना यह एकी बार आप एडिट होगा उसके बात क्या करना है नीचे है जो option हमें पास क्लिक करने के बाद आपके पास कौन सा option आ जाएगा एक pop-up आजाएगा ओके करने का इस पर कर देना इसका मतलब है कि आपका लास्ट वार अप एडिट कर रहें इसके बाद आप एडिट करने का option नहीं मिलेगा और यह जितनी आप समिट कर रहें उसके बास आपडेट करने के बाद यह साथ प्रेंट कर लेना फेड था यह सारे चीज़े इस प्रकास आपको कहना है प्रेंट पर दवाना है और प्रेंट कर लेना है आपको अगर लैप्टॉप में printer connect नहीं है तो आपको पीडिया फॉर्मेट में सेव हो ज बागे कोई और डाउट हो नीचे कमेंट सेक्षिन आप सभी के लिए खुळा रहेगा तब तक के लिए जाते हैं बावावाए टेकास स्याव अग्रेटे मिलते नाक्ष्ट वीडियो में शान्दा आपक साथ बावाए